Hello everyone, Rahul Mishra नाम है हमारा और आज का जो वीडियो रहेगा यहाँ पर हम लोग 19 से लेकर 21 फरवरी तक की banking and financial awareness discuss करेंगे। और हम लोगों ने अपना मोबाइल ऐप और अपनी वेबसाइट अभी हाल फिलहाल में ही लॉन्च किया हुआ है। उसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से जाकर आप लोग ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, वेबसाइट को देख सकते हैं। और हम लोगों ने साथ ही साथ में scale 2 GBO के लिए और Scale 3 के लिए, ठीक ना, अपने कोर्सेज भी लॉन्च किए हुए हैं। और ये कोर्सेज जो है scale 2 GBO और Scale 3 के लिए तो बेनिफिशियल रहेंगे ही रहेंगे। साथ ही साथ में अगर आप किसी भी बैंक एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आपको इस कोर्स से फ़ायदा मिलने वाला है। इसके साथ साथ में हम लोगों ने PDF course भी अपना लॉन्च किया हुआ है, जिसको एनुअली PDF subscription लेना है वो लोग जाकर वहाँ पर एनुअली PDF course purchase कर सकते हैं। साथ ही साथ में मंथली PDF course भी आप लोगों को मिलता रहेगा। और इन सभी चीज़ों का लिंक जो है वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग जाकर वहाँ से उन सारी चीज़ों को परचेज़ करना चाहें तो परचेज़ कर सकते हैं। और आने वाले टाइम पर जितने भी वीडियोज़ होंगे रेगुलरली आप लोगों को ऐप पर भी मिलेंगे, ऐप पर ही मिलेंगे। तो ऐप आप लोग डाउनलोड करिए और ऐप में आप लोग जो आप ऐप डाउनलोड करेंगे तो उसमें एक फ्री कोर्सेज का ऑप्शन आता है, फ्री PDF and quizzes का, ठीक है। तो वहाँ पर जाकर आप लोग जो है फ्री क्विजेज वगैरह में भी इनरोल कर लीजिए। और आने वाले टाइम पर वहाँ पर आपको बहुत सारे फ्री कोर्सेज भी देखने को मिलेंगे। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने ऐप तो डाउनलोड कर लिया है लेकिन फ्री कोर्सेज में उन लोगों ने इनरोलमेंट नहीं किया है, ठीक है ना। अगर आपको पेड लेना है तो पेड लीजिए, अगर पेड नहीं लेना है तो फ्री कोर्सेज भी वहाँ पर हैं, तो वहाँ पर जाकर आप लोग एटलीस्ट इनरोल करिए और वहाँ पर जो फ्री क्विजेज वगैरह मिलती हैं उसको आप लोग देखिए, उसको सॉल्व करिए। आने वाले टाइम पर फ्री PDFs भी आप लोगों को प्रोवाइड की जाएंगी। जैसे बजट है तो बजट की PDF पर हम लोग काम कर रहे हैं। बजट का PDF जैसे रेडी हो जाएगा वो आपको केवल और केवल ऐप पर ही मिलेगा और फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, ठीक है ना। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग ऐप डाउनलोड करिए और ऐप डाउनलोड करने के बाद में फ्री कोर्सेज में इनरोल करिए। परचेज कोर्सेज अगर आप लोग लेते हैं तब तो कोई बात नहीं है, और नहीं भी लेते हैं तो आप लोग वहाँ पर जाकर फ्री कोर्सेज में चीज़ों को इनरोल कर सकते हैं। और जिन लोगों ने ऐप को डाउनलोड कर लिया है वो लोग प्ले स्टोर पर जाकर रेट एंड रिव्यू ज़रूर करें, <clears throat> app को रेटिंग दें, ऐप को अपना फीडबैक ज़रूर दें, ठीक है। तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक, वेबसाइट का लिंक और जो जो कोर्सेज लॉन्च किए गए हमारे उन सभी चीज़ों का लिंक दिया गया है। वहाँ से जाकर आप लोग कोर्सेज को जो है आप एक्सेस ले सकते हैं, उसको परचेस कर सकते हैं। और जो हमारा पुराना वाला the Pi R square app है वो अब बंद हो जाएगा, उस पर आप लोगों को कोर्सेज के एक्सेस मिलना बंद हो जाएंगे। अब उस पर कोई भी नया कंटेंट नहीं डाला जाएगा। तो इसलिए जो पिछले वीडियोज़ में, पुराने वीडियोज़ में लिंक दी गई है ऐप की, उसको आप लोग ना इंस्टॉल करें। यहाँ पर जो लिंक दी जा रही है यहाँ से ऐप को इंस्टॉल करें। और जिन लोगों ने पुराने प्लेटफॉर्म पर कोर्सेज़ को परचेज़ कर लिया हुआ है उनके कोर्स की जब तक वैलिडिटी है तब तक कोर्स का एक्सेस वहाँ पर उनको मिलेगा। और अदरवाइज़ आने वाले टाइम पर सारे के सारे कोर्सेज जो हैं आप लोगों को यहीं पर इसी ऐप पर मिलेंगे। तो आप लोग ये ऐप डाउनलोड करिए, ठीक। चलिए, बहुत लंबा बात को अब नहीं खींचना है, ठीक है। और आज के वीडियो का पहला क्वेश्चन हमारी स्क्रीन पर है, देखिए इसमें क्या बोला गया है, ठीक है ना। देखिए, which country become the first foreign country to deploy India's UPI unified payments interface system to boost its digital payment platform. कौन सा देश अपने डिजिटल भुगतान प्लेटफॉर्म को बढ़ावा देने के लिए भारत के UPI unified payment interface system को लागू करने वाला पहला विदेशी देश बन गया है, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। और इसका जो आंसर हो जाएगा नेपाल, ऑप्शन नंबर बी।
ठीक है, ऑप्शन नंबर बी नेपाल इसका आंसर हो जाएगा। NPCI की इंटरनेशनल आर्म्स NIPL, NPCI की इंटरनेशनल आर्म्स NIPL ने NIPL के द्वारा ये सर्विस नेपाल को प्रोवाइड की जाएगी। इस सर्विस को प्रोवाइड करने के लिए NIPL ने नेपाल के authorised payment system operators, gateway payment service और बेंगलुरु इंडिया बेस्ड मनम इन्फोटेक के साथ में पार्टनरशिप किया हुआ है। तो बस वन लाइनर क्वेश्चन ही रहेगा, बहुत ज़्यादा डीप में जाने की जरूरत नहीं है। ऑप्शन नंबर बी नेपाल इसका आंसर होगा। Next, in order to distribution of LIC's insurance product, which insurance company has recently signed an insurance broker agreement with LIC? LIC के बीमा उत्पादों के वितरण के लिए हाल ही में किस बीमा कंपनी ने LIC के साथ में बीमा ब्रोकर समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? इस क्वेश्चन का हिंदी में मतलब होगा और इसका जो आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा BSE Ebix insurance broking limited, option number D। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा, BSE Ebix insurance broking limited, ये इसका आंसर हो जाने वाला है। और ये जो BSE Ebix insurance broking limited company है, ये जॉइंट वेंचर है, ठीक ना, ये जॉइंट वेंचर है। किसका किसका जॉइंट वेंचर है ये भी हम लोग जान लेते हैं। तो ये BSE का, ठीक ना, ये BSE और Ebix Fincorp exchange private limited, ठीक ना, ये BSE और Ebix Fincorp exchange private limited का जॉइंट वेंचर है। और इस पार्टनरशिप के हो जाने के बाद में BSE Ebix अपने क्लाइंट्स को LIC के इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स को बेचेगा। LIC के जो इंश्योरेंस प्रोडक्ट्स हैं उसको ऑफर किया जाएगा BSE Ebix के द्वारा इस पार्टनरशिप के हो जाने के बाद में। तो ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर होगा। Next, in order to offer integrated POS solution in India, which bank has recently partnered with EasyTap? Bharat में एकीकृत POS समाधान प्रदान करने के लिए हाल ही में किस बैंक ने EasyTap के साथ में भागीदारी की है? और इसका जो आंसर हो जाएगा Kotak Mahindra bank, option number C. Kotak Mahindra bank, option number C इसका आंसर हो जाएगा। देश भर में लगभग 4000, ठीक ना, देश भर में लगभग 4000 लोकेशंस पर ये POS लगाए जाएंगे, जिससे कि बैंक्स के जो भी कस्टमर्स हैं उनको, जो कि कार्ड्स का यूज़ करते हैं, ठीक ना, जिससे कि जो भी बैंक के जो कोटक महिंद्रा बैंक के कस्टमर्स हैं जो कि कार्ड वगैरह का यूज़ करते हैं, डेबिट कार्ड क्रेडिट कार्ड का, उनको पेमेंट करने के लिए सुविधा मिल सके। तो बस वन लाइनर क्वेश्चन ये भी रहेगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कहीं पर कोई चीज़ें छूट ना जाए इस वजह से ये सारी चीज़ें आप लोगों को पढ़ाई जाती हैं। और जिस क्वेश्चन में जितने एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत होती है वहाँ पर उस क्वेश्चन को उतना ज़्यादा एक्सप्लेन किया जाता है। जिसको सिर्फ वन लाइनर के फॉर्म में पढ़ना होता है, ठीक है ना, उसको हम लोग वन लाइनर के फॉर्म में पढ़ते हुए चलते हैं। और मैं बार बार इसीलिए बोलता हूँ कि अगर आप लोग वीडियो देखते हो तो वीडियो के बाद में PDF भी आप लोग देखा करो, ठीक है, पढ़ा करो। वीडियो और PDF मिलाकर ही आप लोगों की अच्छी प्रिपरेशन हो पाएगी, क्योंकि कई सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जहाँ पर क्वेश्चंस के एक्सप्लेनेशन ऐसे होते हैं जो कुछ ना कुछ चीज़ें आपको PDF में दी जाती हैं। जैसे इससे पहले आप लोगों को एक क्वेश्चन कराया हुआ था इससे पहले वाले वीडियो में, जहाँ पर पूछा गया था कि बेस्ट बैंक फॉर the 2021 का अवार्ड किसको मिला स्मॉल सेगमेंट में, ठीक है ना। तो वहाँ पर हमने क्वेश्चन की जो फ्रेमिंग की थी स्मॉल सेगमेंट के लिए फ्रेमिंग की थी, और वहाँ पर आंसर जो आपको बताया गया था स्मॉल सेगमेंट के लिए बताया गया था। उसके साथ साथ में लार्ज सेगमेंट, ठीक है ना, रूरल बैंकों के लिए, कोऑपरेटिव बैंकों के लिए किसको किसको अवार्ड मिला, वो सारी चीज़ें उस क्वेश्चन में हम लोगों ने फ्रेम नहीं किया। और वहाँ पर अगर फ्रेम करते तो इस तरीके से आधे एक घंटे का पूरा वीडियो उसी पर बन जाता, और उतना इंपॉर्टेंट भी नहीं था, उतना इंपॉर्टेंट भी नहीं था क्योंकि बेस्ट बैंक ही पूछा जाता है, फिर सेकंड नंबर पर कौन रहा, थर्ड नंबर पर कौन रहा, कैटेगरी वाइज भी पूछ लेते हैं कि किस कैटेगरी में कौन सी बैंक को अवार्ड मिला। तो इतना एक पर्टिकुलर क्वेश्चन में हम लोग डिस्कस नहीं कर सकते हैं, लेकिन ये चीज़ें छोड़ भी नहीं सकते हैं। तो इसको हम लोग क्या करते हैं कि इसको हम लोग अपने PDF में डाल देते हैं, ठीक है ना। वीडियोज़ में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो फ्रेम हो सकते हैं वो लेते हैं, उसका डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन आप लोगों को बताया जाता है जहाँ पर जरूरत होती है। उसके बाद में भी कुछ कंटेंट ऐसे होते हैं जो यहाँ पर नहीं बताए जाते हैं, यहाँ पर बताया नहीं जा सकता क्योंकि बहुत ज़्यादा लेंदी हमको करना नहीं होता है ना। तो हम लोग क्या करते हैं कि उन सारी चीज़ों को PDF में भी डाल देते हैं। तो इसीलिए मैं बार बार बोलता हूँ कि आप लोग वीडियो जब देखते हो तो उसके बाद में PDF को भी देखा करो, बेहतर प्रिपरेशन के लिए वीडियो और PDF दोनों जरूरी है, ठीक है। तो जिन लोगों ने कोर्स वगैरह परचेस किया है उनको वहाँ पर आप लोगों की सारी चीज़ें मिलेंगी, ठीक। तो option number C Kotak Mahindra bank इसका आंसर हो जाएगा। कोटक महिंद्रा बैंक की अगर बात हुई है तो कोटक महिंद्रा बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर होगा? <clears throat> तो इसका हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में हो जाएगा। MD and CEO की अगर हम लोग बात करेंगे तो उदय कोटक, ठीक ना, उदय कोटक ये इसके MD and CEO हो जाएंगे। Let's make money simple ये इसकी टैगलाइन हो जाएगी। कोटक महिंद्रा बैंक के बारे में मैंने बताया, ऑप्शन में ये और जो भी बैंकें दी गई हैं इनके बारे में यही सारी चीज़ें आप लोग जो है इसी टाइम पर रिकॉल करते हुए चलो। Next, RBI has recently cancelled the license of which bank because of its inadequacy in earning prospects to pay the customers. RBI ने हाल ही में ग्राहकों को भुगतान करने की संभावनाओं में अपर्याप्तता के कारण किस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? और इसका जो आंसर हो जाएगा Mantha urban cooperative bank, option number A, ठीक है, Mantha urban cooperative bank option number A इसका आंसर हो जाएगा। और 16 फरवरी 2022, 16 फरवरी 2022 से इस बैंक का बैंकिंग बिजनेस बंद कर दिया गया है, ठीक है ना। और ये बैंक जो है ये महाराष्ट्र बेस्ड बैंक है, ये बैंक महाराष्ट्र बेस्ड बैंक है, बस इतना ही हमको यहाँ पर पढ़ना है। Next, in order to provide solutions for interoperability of prepaid payment instruments PPIs, which bank has recently launched this software stack named Open PPI? Prepaid payments instruments की इंटरऑपरेबिलिटी के समाधान प्रदान करने के लिए किस कंपनी ने हाल ही में ओपन PPI नामक एक सॉफ्टवेयर स्टैक लॉन्च किया हुआ है? तो इसका जो आंसर होगा Juspay, option number C, option number C Juspay इसका आंसर हो जाएगा। जसपे क्या है ये? तो जो ये जसपे है ये एक digital payment infrastructure provider company है। फिर से सुन लो आप लोग, ये जस्ट पे जो है ये एक digital payment infrastructure provider company है जो कि सॉफ्ट बैंक द्वारा बैकडअप है, ठीक ना। इसको सॉफ्ट बैंक के थ्रू इसको में फंडिंग की गई, इसको बैकअप दिया गया है वहाँ से। और इसी ने अभी हाल ही में ओपन PPI नाम से एक सॉफ्टवेयर स्टैक लॉन्च किया है। ये नाम आप लोग याद रखना, ओपन PPI, ठीक ना। ओपन PPI नाम याद रखना और इसके साथ साथ में किसके द्वारा लॉन्च किया गया ये याद रखना, ठीक ना। जसपे और ओपन PPI ये दोनों चीज़ें आप लोगों को याद होनी चाहिए, बस यहीं से इंटर रिलेट करो आप लोग, ठीक है। लॉन्च किया हुआ है। और ये जो ओपन PPI software है ये प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स की हेल्प करेगा, ठीक ना। और इससे UPI adaptation को भी बढ़ावा मिलेगा, लोग ज़्यादा से ज़्यादा UPI adopt करेंगे। यहाँ पर एक टर्म यूज़ हो रहा है इंटरऑपरेबिलिटी, ठीक ना। इंटरऑपरेबिलिटी यहाँ पर एक टर्म यूज हो रहा है। बहुत सारे लोगों को ये नहीं समझ में आ रहा होगा कि क्या होता है, ठीक है ना। तो उनकी बेहतर अंडरस्टैंडिंग के लिए चीज़ें आप लोगों को बताई जाएंगी, जिससे कि आप लोग क्वेश्चन समझ जाओ कि क्वेश्चन में क्या पूछा गया था और क्या बेसिकली होने वाला है, ठीक है ना। तो इंटरऑपरेबिलिटी जो होता है इसके माध्यम से UPI QR code scan करके या फिर वॉलेट से या फिर कार्ड से मनी ट्रांसफ़र किया जाता है, बस इतनी सी बात है, ठीक है ना। तो प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स के लिए जो है कार्ड स्कैन करके मनी ट्रांसफ़र करना, वॉलेट से मनी ट्रांसफ़र करना, ठीक है ना, या फिर कार्ड से मनी ट्रांसफ़र करना, ये कुल मिलाकर यही इसका मतलब होने वाला है, ठीक। तो इसका जो आंसर होगा जस्ट पे इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। और ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन चीज़ों को हम लोग डिस्कस करेंगे जिससे कि कहीं पर कोई चीज़ें छूट ना जाए, ठीक है। पढ़ना तो हमको पड़ेगा यार, जिससे कि कहीं पर कोई चीज़ें छूट ना जाए। जो अभी तक हमारा ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि 80 से 90% क्वेश्चन हमारे पढ़ाए हुए scale 2 GBO और स्केल 3 में मिले हुए हैं। इवन आप लोग अगर SBI CBO देते हो और RRB PO clerk, IBPS PO clerk भी देते हो तो काफ़ी सारे क्वेश्चन यहीं से मिल ही जाते हैं आप लोगों को, ठीक है। तो इसलिए हम कोई चीज़ छोड़ेंगे नहीं, और जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहेंगे, जो ज़्यादा जरूरी रहेंगे, वहाँ पर डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन दिया जाएगा और बता भी दिया जाएगा। जो नॉर्मल वन लाइनर टाइप के रहेंगे वहाँ पर बस हमको उतना ही पढ़ते हुए आगे बढ़ना है, ठीक है ना। हमको PhD नहीं करनी है, नेसेसरी एक्सप्लेनेशन भी नहीं उलझना है, इतना ही पढ़ना है जिससे कि हम अपना एग्जाम क्लियर कर सकें। चलो नेक्स्ट देखते हैं। Which organisation has recently launched the waste to wealth creation programme under its mission Swavlamban in West Bengal? किस संगठन ने हाल ही में पश्चिम बंगाल में अपने मिशन स्वावलंबन के तहत अपशिष्ट से धन निर्माण कार्यक्रम शुरू किया हुआ है? तो इसका जो आंसर होगा SIDBI, option number B. SIDBI का फुल फॉर्म बता दो आप लोग फटाफट, ठीक ना। सिडबी का एक प्रोग्राम है मिशन स्वावलंबन, सिडबी का एक प्रोग्राम है मिशन स्वावलंबन, ठीक है। और इसी प्रोग्राम के तहत सिडबी ने अभी हाल ही में वेस्ट बंगाल में, पश्चिम बंगाल में waste to wealth creation programme launch किया हुआ है। कौन सा प्रोग्राम लॉन्च किया हुआ है? Waste to wealth creation programme launch किया हुआ है, ठीक ना। कहाँ पर लॉन्च किया गया ये? साउथ 24 परगना जिले के सुंदरबन के लिए ये प्रोग्राम लॉन्च किया गया है, जिसके तहत महिलाओं महिला उद्यमियों को स्वावलंबी बनाने का काम किया जाएगा, ठीक है ना। जो महिलाएं होंगी उनको स्वावलंबी बनाने का काम किया जाएगा, उनको रोजगार सिखाया जाएगा, उनको हुनरमंद बनाया जाएगा जिससे कि वो स्वावलंबी बन सकें। तो कुल मिलाकर आप लोगों को ये याद रखना है कि ये waste to wealth creation programme है, सिडबी के द्वारा लॉन्च किया गया है, वेस्ट बंगाल में लॉन्च किया गया है। ये तीन चीज़ें यहाँ पर जाननी है। मेन क्वेश्चन को थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड करेगा तो ये भी पूछ सकता है कि waste to wealth creation programme SIDBI के कौन से मिशन के अंतर्गत आता है, तो मिशन स्वावलंबन के अंतर्गत आता है। अभी इसको हाल फिलहाल में वेस्ट बंगाल के 24 परगना, साउथ 24 परगना के सुंदरबन एरियाज में लॉन्च किया गया है और इसके तहत महिलाओं को स्वावलंबी बनाया जाएगा। Option number A, option number B SIDBI इसका आंसर होगा। सिडबी का हेडक्वार्टर लखनऊ यूपी में होगा, ठीक है। सिडबी का हेडक्वार्टर लखनऊ यूपी में होगा। सिडबी के सीएमडी की अगर हम लोग बात करेंगे तो शिवा सुब्रमण्यम <clears throat> Raman, ठीक ना, शिवा सुब्रमण्यम रमन जो है वो इसके सीएमडी हो जाएंगे। सिडबी के बारे में मैंने बता दिया, बाकी और ये जो बॉडीज दी गई हैं, ठीक ना, IRDAI, NABARD और RBI, इनका हेडक्वार्टर, इनके MD and C, इनके हेड कौन है, ये आप लोग यहाँ पर रिकॉल करते हुए चलो। Next, as per the SBI's EcoRep report, what is the India's gross domestic product GDP for financial year 2022? SBI EcoRep की रिपोर्ट के अनुसार वित्त वर्ष 2022 के लिए भारत का सकल घरेलू उत्पाद GDP क्या है, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है और इसका जो आंसर हो जाएगा 8.8%, option number C, option number C 8.8% इसका आंसर हो जाएगा। SBI EcoRep ने अभी हाल ही में अपनी रिपोर्ट रिलीज की है जिसके अनुसार फाइनेंशियल ईयर 2022 में इंडिया की GDP 8.8% रहने का अनुमान है। पहले यह अनुमान 9.3% रहने का था, ठीक है ना, पहले यह अनुमान 9.3% रहने का था, जिसको अब घटाकर SBI EcoRep के द्वारा 8.8% कर दिया गया, ठीक। तो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा। Next, who has recently been named as the Business Standard Banker of the Year 2020 to 21? हाल ही में Business Standard Banker of the Year 2020-21 के रूप में किसे नामित किया गया है, ये इसमें पूछा गया है और इसका जो आंसर हो जाएगा Sandeep Bakshi, option number B। बढ़िया क्वेश्चन है ये क्वेश्चन बढ़िया है, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। संदीप बख्शी इसका आंसर हो जाएगा। Who has recently been named as the Business Standard Banker of the Year 2020 to 21, ठीक है ना, Business Standard Banker of the Year 2020 to 21, इसका आंसर हो जाएगा option number B Sandeep Bakshi. और ये संदीप बख्शी जो है वो ICICI bank के MD and CEO हैं, ठीक है ना, और इन्हें ही Business Standard Banker of the Year 2020 to 21 के लिए नॉमिनेट किया गया है। RBI के जूरी मेंबर्स के द्वारा उन्हें सेलेक्ट किया गया था और जो RBI की वो जूरी थी उसकी अध्यक्षता SS Mundra जी ने की थी, जो कि RBI के एक्स डिप्टी गवर्नर हुआ करते थे, ठीक ना। SS Mundra जी ने उस जूरी की अध्यक्षता की थी और ये RBI के एक्स डिप्टी गवर्नर हैं, ठीक है ना।
और उस बैंक के कंटेंडर्स को ही इस अवार्ड के लिए सेलेक्ट किया जाता है। ये थोड़ा सा कुछ एक्स्ट्रा फैक्ट बताए जा रहे हैं जो कि Scale 3 वालों के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है ना। ऐसा नहीं कि Scale 3 के लिए बताया तो सबके लिए जा रहे हैं, लेकिन Scale 3 में क्या होता है कि डाटा रिलेटेड क्वेश्चंस काफ़ी पूछे जा रहे हैं, ठीक है ना। लास्ट ईयर में काफ़ी सारे डाटा रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए थे, लास्ट टू लास्ट ईयर तो काफ़ी सारी चीज़ें नहीं पूछी गई थी, लेकिन लास्ट ईयर काफ़ी सारी चीज़ें डाटा रिलेटेड पूछी गई थी, तो इसीलिए थोड़ा सा ये डाटा वाली चीज़ें भी आप लोगों को बताई जाएंगी और आप लोग भी जो है इसको नोट डाउन करते हुए चलना, ठीक है। जिन लोगों ने कोर्स परचेज किया हुआ है आप लोग भी थोड़ा बहुत ना देखो, आपने कोर्स परचेज किया तो आपको वीडियोज़ मिलेंगे, आपको PDF मिलेगी, आपको क्विजेज मिलेंगे, लेकिन फिर भी आप लोग अपने नोट्स थोड़े बहुत बनाते हुए चला करो। PDF भी आप लोग पढ़ो तो PDF से भी थोड़े बहुत नोट्स बनाओ और अपने खुद के भी नोट्स वीडियो देखने के टाइम पर बनाओ, जिससे क्या होगा कि चीज़ें याद हो जाएंगी, रिवाइज हो जाएंगी। और इसमें मेहनत करके ना, थोड़ी सी मेहनत करके लगातार कंटिन्यूटी मेंटेन करके ना आप 30+ मार्क्स इसमें ले आ सकते हो। 30+ मार्क्स अगर इसमें से आ रहे हैं ना तो बहुत है, ठीक है ना। फिर बाकी तो और दूसरे सब्जेक्ट में कवर कर लो, सिलेक्शन आप लोगों को हो ही जाना है। तो ये जो कुछ फैक्ट बताया जा रहा है इसको आप लोग नोट डाउन करो, याद करना है, ध्यान से सुनना है इसको, ठीक है। इसमें <clears throat> उसी बैंक के कंटेंडर्स को इस अवार्ड के लिए सेलेक्ट किया जाता है जिस बैंक का एसेट साइज 50,000 करोड़ रुपए, जिस एसेट साइज की बात हो रही है, जिस बैंक का एसेट साइज 50,000 करोड़ रुपीस, ठीक ना, जिस बैंक का एसेट साइज 50,000 करोड़ रुपए या इससे ज़्यादा मार्च 2021 तक रहा हो, ठीक ना, कब तक रहा हो, मार्च 2021 तक, ठीक ना, उसी को जो है इसमें शामिल किया गया था। और आने वाले 1, 2, 3 सालों में इस बैंक की ग्रोथ होने के चांसेस होते हैं। ये कुछ क्राइटेरिया होते हैं किसके लिए, कंटेंडर्स को नॉमिनेट करने के लिए, इस अवार्ड के लिए सिलेक्ट करने के लिए, ठीक। तो ये जानना भी यहाँ पर जरूरी था, ठीक है। थोड़ा सा डाटा था Scale 3 वालों के लिए, तो ये आप लोग याद रखना। संदीप बख्शी के बारे में बता दिया गया कि ICICI bank के MD and CEO हैं। उदय कोटक कौन से बैंक से के चेयरपर्सन है, दिनेश कुमार खारा कौन से बैंक के चेयरपर्सन है, और उर्जित पटेल अभी क्या है, पहले क्या हुआ करते थे, ठीक ना, कहाँ से मतलब किससे इनका संबंध था। तो ये सारी चीज़ें भी आप लोग थोड़ा सा रिकॉल कर लो, इसे हल्का से दिमाग पर प्रेशर दो और इन सारी चीज़ों को रिकॉल करते हुए चलो। ये एक्स्ट्रा चीज़ें इसलिए बताई जाती हैं जिससे कई बार क्या होता है ना कि अगर हम सीधे वन लाइनर एक लाइन पढ़कर आगे बढ़ जाएंगे तो वहाँ पर चीज़ें भूल जाती हैं, लेकिन क्वेश्चन के साथ साथ में अगर थोड़ा बहुत एक्सप्लेनेशन, थोड़ा बहुत उससे मिलती जुलती बातें कर ली जाती हैं तो आप लोगों के सामने एग्जाम में जब क्वेश्चन आएगा तो थोड़ी बहुत ही जो इधर उधर की बातें रहती हैं, जो इससे रिलेटेड क्वेश्चन से रिलेटेड बातें रहती हैं, कहीं ना कहीं आपके दिमाग में स्ट्राइक करने लगती हैं। लास्ट ईयर कई सारे स्टूडेंट ऐसे बोले थे कि मुझे क्वेश्चंस नहीं याद आ रहा था, लेकिन आपकी वर्डिंग जो थी डिक्टो 1 to 1 याद आ रही थी मुझे, क्योंकि वो कई बार सुने हुए थे, वहाँ से उन लोगों ने अपने क्वेश्चंस को सही कर दिए थे। इसीलिए थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन भी किया जाता है, थोड़ा सा चीज़ें बताई भी जाती हैं, थोड़ा सा चीज़ों को एक दूसरे से रिलेट करने की कोशिश की जाती है, जिससे कि आपको याद करने में भी आसानी रहे, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखते हैं। The government of India and the World Bank has recently signed how much amount of loan agreement to implement the rejuvenating watershed of agriculture resilience through innovative development reward project in the state of Karnataka and Odisha. Bharat सरकार और विश्व बैंक ने हाल ही में कर्नाटक और उड़ीसा राज्यों में अभिनव विकास के माध्यम से कृषि लचीलापन के लिए कायाकल्प वाटरशेड परियोजना को लागू करने के लिए कितने के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, ठीक है ना। ये इस क्वेश्चन का हिंदी में मतलब होगा। और ये अभिनव विकास के माध्यम से कृषि लचीलापन, इसका ट्रांसलेशन ऐसे ही हुआ था। अगर ये रिवॉर्ड परियोजना ना समझ में आए तो आप लोग ये नाम भी पढ़ लेना, rejuvenating watersheds of agriculture resilience through innovative development, ठीक है ना। इसीलिए क्वेश्चंस को हिंदी और इंग्लिश दोनों में दिया जाता है। अगर हिंदी टफ लगे, हिंदी में कुछ ऐसे टर्मिनोलॉजी आ जाए जिसको समझना टफ है, तो आप लोग इंग्लिश देख लिया करो, क्योंकि क्वेश्चन का ट्रांसलेशन यही हुआ था तो हमने इसको इसी को एज it is यहाँ पर ऐसे ही लिखा हुआ है। लेकिन अगर हिंदी में क्वेश्चन पढ़ने में कोई प्रॉब्लम आ रही हो तो आप लोग इंग्लिश पढ़ा करो, और इतनी इंग्लिश आप लोगों को आती है, इतनी इंग्लिश तो आना भी चाहिए, चाहे आप आरआरबी के लिए भले क्यों ना प्रिपरेशन कर रहे हो, लेकिन कम से कम क्वेश्चन की अंडरस्टैंडिंग तो आप इंग्लिश पढ़ के कर ही सकते हो ना। तो इस लेवल की इंग्लिश इतनी तो आनी चाहिए कम से कम, और उतनी एक्सपेक्ट भी की जाएगी आप लोगों से अगर आप लोग स्केल 2 बनने जा रहे हो, स्केल 3 बनने जा रहे हो तो, ठीक है। तो इसका जो आंसर होगा, इसका आंसर हो जाएगा 115 million USD, option number A. Option number A 115 million USD, option number A इसका आंसर होने वाला है, ठीक है ना। पहली चीज़ तो रिवॉर्ड का फुल फॉर्म आप लोग याद रखना, ठीक ना, rejuvenating watershed of for agriculture resilience through innovative development, ठीक है ना, ये रिवॉर्ड का फुल फॉर्म हो जाएगा, ठीक, ये याद रखना। कर्नाटका और उड़ीसा में ये इंप्लीमेंट किया जाएगा, ये भी याद रखना। कर्नाटका और उड़ीसा में इंप्लीमेंट किया जाएगा, ये क्वेश्चन में बता दिया गया, तो ये भी याद रखना, ठीक ना। ये दोनों चीज़ें आप लोग याद रखना। वर्ल्ड बैंक और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बीच में कुछ लोन अमाउंट पर कुछ जो है एग्रीमेंट साइन किया गया है। कितने का लोन अमाउंट है ये इसमें पूछा गया है, तो 115 मिलियन यूएसडी का लोन अमाउंट है वो, इसीलिए ठीक है ये इसमें पूछा गया है, इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। वर्ल्ड बैंक और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बीच में 115 मिलियन यूएसडी के लोन एग्रीमेंट पर साइन किया गया है, जिससे कि रिवार्ड प्रोजेक्ट को कर्नाटका और उड़ीसा में इंप्लीमेंट किया जा सके। स्टेट याद रखना, रिवार्ड का फुल फॉर्म याद रखना, ये अमाउंट याद रखना, ये इतनी सारी चीज़ें तो आप लोगों को यहाँ पर याद रखनी है, ठीक है ना। और वर्ल्ड बैंक की जो लेंडिंग आर्म होती है IBRD, world bank की लेंडिंग आर्म IBRD, इसके लिए 15 साल के लिए लोन दिया जाएगा, ठीक है ना, दिया है। ये जो 115 मिलियन का ये लोन दिया गया है, 115 मिलियन यूएसडी का ये लोन जो है 15 साल के लिए लोन दिया गया है। उसके बाद में 4.5 साल का इसमें ग्रेस पीरियड भी दिया गया है, ठीक है ना। और ये जो लोन दिया गया है 115 मिलियन यूएसडी का, ये कितना कितना कहाँ पर कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा, इसको भी हम लोग थोड़ा सा समझ लेते हैं। 115 मिलियन यूएसडी में से 60 मिलियन यूएसडी की अगर हम लोग बात करें, 60 मिलियन यूएसडी ये कर्नाटका को मिलने वाला है, ठीक ना। उसके बाद में 49 मिलियन यूएसडी जो है ये किसको मिलेगा, ये उड़ीसा को मिलेगा, ठीक ना, ये उड़ीसा को मिलेगा। और बाकी जो 9 मिलियन यूएसडी बच रहा है, 9 मिलियन यूएसडी, ठीक ना, ये 9 मिलियन यूएसडी, 9 नहीं 6, 9 6 15, हाँ 6, ये 6 9 नहीं होगा, 6 मिलियन यूएसडी बच रहा है, ठीक ना। ये जो 6 मिलियन यूएसडी बच रहा है ये सेंट्रल गवर्नमेंट को दिया जाएगा, ठीक। तो ये इसको किस तरीके से लोन डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा ये भी आप लोगों को बताया गया, ठीक है। कुल मिलाकर आपको स्टेट याद रखना, क्वेश्चन फ्रेम किया जा सकता है कि कौन कौन से स्टेट के लिए लॉन्च किया गया, तो कर्नाटका और उड़ीसा, इस तरीके से आप लोग याद रखना। और ये जो रिवार्ड प्रोग्राम है ये ministry of rural development, department of land resources और वर्ल्ड बैंक का प्रोग्राम है, ठीक ना।
ये जो रिवार्ड प्रोग्राम है जिसका फुल फॉर्म मैं बोल रहा हूँ बार बार, आप लोग याद कर लो, rejuvenating watershed for agriculture resilience through innovative development. ये रिवार्ड प्रोग्राम जो है ये ministry of rural development, department of land resources और वर्ल्ड बैंक का प्रोग्राम है। 2021 से लेकर 2026 तक ये चलेगा, ठीक ना। 2021 से लेकर 2026 तक टोटल 6 साल तक जो है ये प्रोग्राम चलने वाला है। वर्ल्ड बैंक का लार्जेस्ट वाटरशेड मैनेजमेंट प्रोग्राम है ये। जो रिवार्ड प्रोग्राम है ये वाटरशेड मैनेजमेंट प्रोग्राम है, वर्ल्ड बैंक का लार्जेस्ट, वर्ल्ड बैंक का सबसे बड़ा वाटरशेड मैनेजमेंट प्रोग्राम है, ठीक है। यहाँ पर बात किसकी हो रही है? वर्ल्ड बैंक की। तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में होगा। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर वाशिंगटन डीसी में हो जाएगा। डेविड आर मालपास ये इसके कौन हो जाएंगे? प्रेसिडेंट हो जाएंगे, ठीक ना। डेविड आर मालपास ये इसके प्रेसिडेंट हो जाएंगे। तो मैक्सिमम पॉसिबल इन्फॉर्मेशन इस क्वेश्चन से रिलेटेड जो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थी वो सारी चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं और उम्मीद करता हूँ कि सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में भी आई होंगी और आप लोगों ने नोट्स भी इसके बनाए होंगे, ठीक। अगला और लास्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग इस वीडियो का। Which bank has recently not announced to pick up the subscription of the shares of India Debt Resolution Company Limited IDRCL? हाल ही में किस बैंक ने इंडिया डेप्ट रेजोल्यूशन कंपनी लिमिटेड के शेयरों की सदस्यता लेने की घोषणा नहीं की है? ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको एक्सटेंड करेंगे। काफ़ी अच्छा question exam point of view से, तो इसको एक्सटेंड करने जा रहा हूँ मैं, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा, पहली चीज़ इसका आंसर हम लोग जान लेते हैं, bank of India, option number D, ठीक है ना। Bank of India option number D इसका आंसर होगा, ठीक। अच्छा क्वेश्चन है तो एक्सटेंड करेंगे, मैंने पहले ही बताया आपको। तो यहाँ पर हम लोग <clears throat> सबसे पहले तो ये जानते हैं कि IDRCL क्या है, ठीक है। India debt resolution company limited, जो IDRCL की बात हो रही है ये क्या है? तो ये जो IDRCL है ये एक एसेट मैनेजमेंट कंपनी है जिसकी स्थापना 50 करोड़ रुपए के अथॉराइज कैपिटल के साथ में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा की गई थी। अथॉराइज कैपिटल कितना है? 50 करोड़ रुपए, ठीक है ना। अथॉराइज कैपिटल इसकी कितनी है? 50 करोड़ रुपए। IDRCL के अथॉराइज कैपिटल 50 करोड़ रुपए है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा 50 करोड़ रुपए के अथॉराइज कैपिटल के साथ में इसकी स्थापना की गई थी, ठीक है। और ये जो IDRCL है ये बैंकिंग सेक्टर के बैड लोन को क्लीन अप करने के लिए NARCL के द्वारा के साथ मिलकर काम करेगा। फिर से सुनो आप लोग, ये जो IDRCL है ये बैंकिंग सेक्टर के बैड लोन्स को क्लीन अप करने के लिए, बैड लोन को कम करने के लिए, बैड लोन को ख़त्म करने के लिए NARCL national asset reconstruction company limited के साथ मिलकर काम करेगी। यहाँ पर NARCL के बारे में बहुत ज़्यादा डीप पे हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि NARCL के बारे में हम लोगों ने पिछले वीडियोस में कई बार पढ़ा हुआ है और काफ़ी सारे लोगों को, आप लोगों को पता भी होगा और जिसको नहीं पता है उसके लिए आने वाले टाइम पर अगले सेपरेट वीडियो में इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में बता दिया जाएगा, ठीक है। तो इतना ज़्यादा डीप में जाने की ज़रूरत नहीं, बहुत ज़्यादा लेंथी नहीं करेंगे आप, क्योंकि ऑलरेडी पहले पढ़ाया जा चुका है इसलिए यहाँ पर अभी नहीं पढ़ाना। अगर फर्स्ट टाइम अगर ये होता तो आपको चीज़ें बताई जाती, ठीक है। फिर भी अगर किसी को डाउट आ रहा है तो ये बताया जाएगा आने वाले टाइम पर। आने वाले टाइम पर अभी ऐसे बहुत सारे मौके आएंगे जहाँ पर NARCL के बारे में आपको बताया जाएगा, ठीक है। तो <clears throat> basically जो ये IDRCL होता है, ठीक है, IDRCL जो होगा ये NARCL द्वारा एक्वायर किए गए एसेट्स के लिए management and resolution services provide करेगा, ठीक है ना। NARCL जो है, जो भी जिस भी एसेट को एक्वायर करेगा, ठीक है ना, उसको ये मैनेजमेंट रेजोल्यूशन सर्विसेज प्रोवाइड करेगा IDRCL, ठीक। और इसी IDRCL ने अभी हाल ही में 6 पब्लिक सेक्टर बैंक्स ने इसी IDRCL के शेयर्स को लिया हुआ है। ये जो IDRCL है, IDRCL, इसके शेयर्स को अभी हाल ही में 6 पब्लिक सेक्टर बैंक ने इसके शेयर्स को लिया हुआ है, ठीक ना, इसके शेयर्स को सब्सक्राइब किया हुआ है। कौन कौन से 6 पब्लिक सेक्टर बैंक हैं वो हम लोग पहले जान लेते हैं। अगर वो हम लोग जान लेंगे कि कौन कौन से 6 वो बैंकें हैं तो कौन से बैंकें नहीं हैं वो हमको पता चल जाएगा क्वेश्चन के फ्रेम में किसी भी तरीके से हो, ठीक है ना। तो 3 बैंकें तो आपके सामने ऑप्शन में ही दी गई हैं। पहली बैंक आप लोग मान लो पंजाब नेशनल बैंक, दूसरी मान लो बैंक ऑफ महाराष्ट्र, तीसरी मान लो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, चौथी हो जाएगी BOB, bank of Baroda, union bank of India UBI हो जाएगी, इसके साथ साथ में केनरा बैंक हो जाएगी, ठीक है ना। <clears throat> तो 3 बैंक ये हो गई, 3 बैंक ये हो गई जिन्होंने अभी हाल फिलहाल में IDRCL के शेयर्स को सब्सक्रिप्शन लेने के लिए अनाउंसमेंट किया हुआ है, इसके शेयर्स को लेने जा रहा है। तो ये 6 लेने जा रहे हैं तो ऑटोमेटिकली जो नहीं लेने जा रहा है बैंक ऑफ इंडिया हो जाएगा। तो ये आंसर भी हमको पता चल गया, ठीक। क्वेश्चन में यही पूछा गया था कि किसने सब्सक्राइब नहीं किया, तो उसका आंसर बैंक ऑफ इंडिया हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि इन लोगों ने कितना कितना शेयर लिया हुआ है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा क्वेश्चन को डीप में जाएंगे क्योंकि यहाँ से चीज़ें फ्रेम की जा सकती हैं, तो थोड़ा सा इन डेप्थ जाकर पढ़ेंगे। और स्केल 3 वालों के लिए भी डाटा इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है ना, स्केल 3 वालों के लिए भी डाटा इंपॉर्टेंट रहेगा, तो ध्यान से आप लोग सुनना चीज़ों को, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम लोग SBI की बात करें, <clears throat> सबसे पहले अगर हम लोग SBI की बात करें तो SBI जो है वो 10 रुपये ईच, प्रत्येक शेयर 10 रुपये के हिसाब से, 10 रुपीज़ ईच, इसका मतलब हो जाएगा प्रत्येक शेयर की वैल्यू 10 रुपये, 10 रुपये ईच के हिसाब से SBI जो है वो 99,000, 99,000 शेयर्स को एक्वायर करने जा रहा है, लिया हुआ है इसके, किसके, IDRCL के, ठीक है ना। 10 रुपये ईच के हिसाब से 99,000 शेयर्स, 99,000 शेयर्स को लिया गया है IDRCL के, ठीक है ना, SBI के द्वारा। और टोटल इक्विटी कितनी है, कितनी इक्विटी हासिल की गई है, 12.30%, ठीक ना। फिर से सुनो आप लोग, SBI 10 रुपये ईच के हिसाब से 99,000 शेयर्स लिया है 12.30% इक्विटी के लिए, और 31 मार्च 2022 तक, ये डेट आप लोग याद रखो, 31 मार्च 2022, ये डेट याद रखो, फिर से बोल रहा हूँ, ठीक है ना। 31 मार्च 2022 तक ये इक्विटी जो है इसको कम करके 5% तक कम भी कर देगा, ठीक है ना। SBI जो है 10 रुपये ईच के हिसाब से 99,000 शेयर्स लिया हुआ है 12.30% इक्विटी के लिए, इसको 31 मार्च 2022 तक SBI 5% तक कम भी कर देगा, ठीक ना, 5% तक कम भी कर देगा। तो ये भी चीज़ें पूछी जा सकती हैं, ठीक, पहली बात। दूसरी बात हम लोग कर लेते हैं PNB की।
PNB का क्या है, तो PNB ने भी 10 रुपये ईच के हिसाब से, 10 रुपये प्रत्येक शेयर के हिसाब से 90,000 शेयर इसने लिया हुआ है। PNB ने 90,000 शेयर लिया हुआ है 11.18% इक्विटी के लिए। और दूसरे बैंक अगर और जो भी दूसरे बैंक बचे हुए हैं अगर वो भी शेयर्स लेते हैं तो उनके लिए PNB भी अपना जो शेयर है, अपना जो इक्विटी है उसको 5% तक कम कर देगा 31 मार्च 2022 तक के लिए। BOB की अगर हम लोग बात कर लेते हैं तो बैंक ऑफ बड़ौदा जो है वो 10 रुपये ईच के हिसाब से इसने जो है 99,000 शेयर इसने भी लिए हुए हैं। 10 रुपये प्रत्येक शेयर के हिसाब से इसने 99,000 शेयर इसने भी लिए हुए हैं और इसने भी 12.30% इक्विटी शेयर लिया हुआ है। और आने वाले टाइम पर 31 मार्च 2022 तक ये अपने स्टैक को 9.90% तक कम कर सकता है। कितना? 9.90% तक कम कर सकता है। अभी इसकी इक्विटी कितनी है? अभी इसकी इक्विटी है 12.30%, बाद में 9.90% हो जाएगी। अब हम लोग बात कर लेते हैं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की। UBI की अगर हम लोग बात करेंगे तो UBI ने 10 रुपीज़ ईच, ठीक ना, 10 रुपये प्रत्येक शेयर के हिसाब से UBI ने 99,000 शेयर्स इसने भी लिया हुआ है 12.30% इक्विटी के लिए। और आने वाले टाइम पर 31 मार्च 2022 तक इसे कम करके 10% तक भी कर सकता है, ये ऐसा बताया गया है। केनरा बैंक की हम लोग बात कर लेते हैं, ठीक है ना। तो केनरा बैंक की अगर हम लोग बात करेंगे तो केनरा बैंक ने भी 10 रुपये ईच के हिसाब से, 10 रुपये प्रत्येक शेयर के हिसाब से केनरा ने सबसे ज़्यादा शेयर लिया हुआ है 1.20 लाख, ठीक ना, 1,20,000 शेयर्स लिया हुआ है और 14.90% इक्विटी के लिए, 14.90% इक्विटी के लिए केनरा बैंक ने 10 रुपये ईच के हिसाब से 1,20,000 शेयर्स को लिया हुआ है। और ये जो 14.90% की इक्विटी शेयर्स है इसे 31 मार्च 2022 तक घटाकर 5% तक भी कर दिया जाएगा केनरा बैंक के द्वारा, ठीक है ना। ये डेट है आप लोग याद रखना, क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि कब तक इक्विटी शेयर्स को घटाकर कम कर दिया जाएगा, तो 31 मार्च 2022, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट डाटा था। अभी इसमें और भी बच रहा है, उसको भी हम लोग जानते हैं। बैंक ऑफ महाराष्ट्र भी बच रहा है, ठीक ना। तो बैंक ऑफ महाराष्ट्र की अगर हम लोग बात करें, ठीक है ना, बैंक ऑफ महाराष्ट्र की अगर हम लोग बात करेंगे तो बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने भी 10 रुपये ईच, ठीक ना, 10 रुपये ईच के हिसाब से बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने 50,000 शेयर लिए हुए हैं, ठीक ना। 50,000 शेयर बैंक ऑफ महाराष्ट्र ने लिया हुआ है, 6.21% इक्विटी के लिए लिया हुआ है। और आने वाले टाइम यानी कि 31 मार्च 2022 तक अपनी इक्विटी को कम कर कर ये 4% तक भी कर सकता है, ठीक है। तो ये बात हो गई कि कितने कौन कौन सी बैंक के द्वारा कितना कितना शेयर लिया गया है और 31 मार्च 2022 तक कितना कितना कम कर दिया जाएगा, ठीक है ना। IDRCL क्या होता है ये आपको क्वेश्चन की स्टार्टिंग में ही बता ही दिया गया था, ठीक है ना। NARCL क्या होता है ये आपको बता ही दिया गया था, बहुत सारे लोगों को पता होगा। अब थोड़ा थोड़ा सा हम लोग ये भी जान लेते हैं कि IDRCL और NARCL में किसकी किसकी कितनी कितनी शेयर होल्डिंग्स है। तो अगर हम लोग बात करें सबसे पहले NARCL की, ठीक ना, NARCL, ठीक है ना, National Assets Resolution Company Limited, Reconstruction Company Limited, ठीक ना। NARCL की अगर हम लोग बात करेंगे तो NARCL में 51% हिस्सेदारी जो है, ठीक ना, 51% हिस्सेदारी जो है वो पब्लिक सेक्टर बैंक के पास में रहेगी, PSBs के साथ में रहेगी, और बची हुई 49% की हिस्सेदारी जो है, बची हुई 49% की हिस्सेदारी प्राइवेट सेक्टर लेंडर के पास में रहेगी। और ये IDRCL की अगर हम लोग बात करें तो IDRCL में 49% की हिस्सेदारी PSBs के साथ में रहेंगी, पब्लिक सेक्टर बैंक के साथ में रहेंगी, पब्लिक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के पास में रहेंगी, और बची हुई 51% की जो हिस्सेदारी है, बची हुई 51% की जो हिस्सेदारी है वो पब्लिक सेक्टर लेंडर्स के पास में रहेंगी, ठीक। तो स्केल 3 वालों के लिए काफ़ी कुछ डाटा यहाँ पर बताया गया, ठीक है ना, आप लोग डाटा पर फोकस करिएगा। हालांकि PDF में सब कुछ आपको लिखा मिलेगा, ठीक है ना। तो वीडियो के साथ साथ में PDF आप लोगों को दोनों पढ़ना और देखना होता है एक बेहतर प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। तो आज का वीडियो हम लोग यहीं पर वाइंड अप करेंगे और आज हम लोगों ने 21 फरवरी तक की banking and financial awareness discuss कर लिया है। अपने आने वाले टाइम पर हम लोग इसके आगे की वीडियोस डिस्कस करेंगे और जैसे ही फरवरी कंप्लीट होता है इसका PDF भी आप लोगों को प्रोवाइड करा दिया जाएगा, ठीक है। जिन लोगों ने ऐप डाउनलोड नहीं किया, वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक दिया गया, वहाँ से जाकर आप लोग ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, कोर्सेज को परचेस कर सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट में भी कुछ कोर्सेज चल रहे हैं, वहाँ पर जाकर आप लोग एनरोल करा सकते हैं। कोर्स का एक्सेस आपको वेबसाइट से भी मिलेगा, तो आप लोग अगर वेबसाइट पर भी कोर्स देखना चाहते हैं तो आप लोग वेबसाइट पर भी कोर्स देख सकते हैं, मोबाइल ऐप पर भी कोर्स देख सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें थी, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।